देख लिया ना तुम लोगों ने, एल्विश को माफ़ी मांगनी ही पड़ी और तुम लोग मेरे घमंड का कुछ नहीं कर सकते। मैं किसी को भी माँ बहन की गालियाँ देता रहूँगा, मैं किसी पे भी पर्सनल अटैक्स करता रहूँगा, मैं अपने ही हिंदू भाइयों में आग लगवाता रहूँगा, उनको आपस में लड़वाऊँगा, तुम लोग मेरा कुछ नहीं उखाड़ सकते। देखो और तुम लोगों को ब्रेन वॉश करना बहुत ईजी है क्योंकि तुम लोग बेवकूफ़ हो, तुम लोगों को ज़्यादा समझ है नहीं। अब तुम लोगों को मैंने एल्विश की इमेज ऐसे पोर्ट्रे की कि वो हिंदुओं का सपोर्ट लेके आगे बढ़ा है, जबकि जब एल्विश ने अपने करियर की शुरुआत की थी उसके पास ऑलरेडी एक फ़ैन बेस थी, उसने खुद चुना हिंदुत्व को सपोर्ट करना। उल्टा उसके जो मुस्लिम सपोर्टर्स थे जो उसके वीडियोस देखते थे उन्होंने उसको देखना बंद कर दिया, उसको गालियां पड़नी शुरू हो गई, उसको जान की धमकियां आनी शुरू हो गई, लेकिन वो हमेशा हिंदुत्व के लिए खड़ा रहा। उसने कभी बोला नहीं या जताया नहीं कि यार मैं हिंदुत्व के लिए खड़ा हूँ। लेकिन दूसरी तरफ मैंने तुम लोगों को जता दिया कि देखो यार मैं चार साल से तुम लोगों के लिए काम कर रहा हूँ, तो प्लीज़ इस बार मेरे लिए तुम लोग एल्विश को जाके गालियाँ दो, उसको गद्दार बुलाओ, और तुम लोग बेवकूफ़ बनते भी चले गए। देखो और एल्विश ने मुनावर को गले लगाया, ठीक है, लेकिन एक चीज़ तुम लोग समझ ही नहीं पाए, इंडिया में जो भी बड़ा बनता जाता है, चाहे वो क्रिएटर हो, चाहे क्रिकेटर हो, चाहे कोई एक्टर हो, वो धीरे धीरे जितना फेमस बनते हैं उतना सेक्युलर बन जाते हैं, क्योंकि उनको हर जगह से सपोर्ट चाहिए होता है, हर जगह से उनको हर कम्युनिटी का एक प्यार चाहिए होता है। लेकिन एल्विश फेमस होने के बाद उसने हिंदुत्व के लिए स्टैंड लिया, उसने दूसरे कम्युनिटी को गुस्सा दिलाया, उसको दूसरी कम्युनिटी ने अनफॉलो करना शुरू कर दिया। ये सारी चीज़ें तुम लोगों ने सोची नहीं, तुम लोगों को लगा यार RandomSena वाला बोल रहा है कि एल्विश गलत है तो गलत है। यार तुम लोग खुद का दिमाग कभी लगाते ही नहीं हो कि उस इंसान ने ठीक है गले लगाया है, लेकिन उसने क्या क्या किया है हमारे लिए, वो तुम लोगों को याद ही नहीं। और मैं बहुत सक्सेसफुल रहा क्योंकि मुझे ज़्यादा मेहनत करनी नहीं पड़ी, मैंने दो चार रिकॉर्डिंग्स तुम लोगों को सुना दी और तुम लोगों का ब्रेन वॉश कर दिया। यार एल्विश की जगह पे कोई भी उसके जितना बड़ा क्रिएटर होता ना, उनको मैं ज़्यादा कुछ कर नहीं पाता। क्यों? क्योंकि यार एल्विश की एक वीकनेस है जो मैं अच्छे से जानता हूँ कि वो अपने दोस्तों को कभी पीछे नहीं छोड़ता, हमेशा अपने दोस्तों को साथ रखता है। लेकिन अब यही दोस्त उसकी टीम भी है, उसकी कोई एक प्रॉपर पीआर टीम नहीं है जैसे दूसरे बड़े क्रिएटर्स की होती है। इस चीज़ का मैंने फ़ायदा उठाया क्योंकि दूसरे बड़े क्रिएटर्स अगर होते और उन्होंने ऐसी गलती की होती तो उनकी पीआर टीम इतनी स्ट्रांग है कि उस क्रिएटर के इमेज को फ़र्क पड़ने नहीं देते, माफ़ी मांगना तो दूर की बात है। लेकिन यहाँ पे एल्विश के साथ कटारिया, लक्ष्य, अर्चित जैसे लोग हैं जिनको सोशल मीडिया गेम के बारे में ज़्यादा कुछ पता नहीं है कि सोशल मीडिया पे कैसे इमेज प्रोटेक्ट की जाती है। इस चीज़ का मैंने अच्छे से फ़ायदा उठाया और एल्विश के इमेज को मैंने पूरे तरीके से गिराने की कोशिश की और तुम लोग मेरे इस जाल में फंसते भी चले गए। देखो जब एल्विश और मेरा ये झगड़ा चल रहा था ना, तब एल्विश ने सीएए के लिए ट्वीट किया है, उसने जस्टिस फॉर आरती, जिस लड़की का रेप हुआ था आसाम में, उसके लिए ट्वीट किया है। लेकिन मैंने पूरे तरीके से मेरा फोकस एल्विश को गिराने पे था, एल्विश को गद्दार साबित करने पे था। ये चीज़ तो तुम लोग समझ नहीं पाए। तुम लोगों को लग रहा था कि यार RandomSena हिंदू हिंदुत्व का सबसे बड़ा सपोर्टर है, हमारे लिए काम करता हुआ आया है, तो चलो एल्विश को नीचे गिराने की कोशिश करेंगे। लेकिन ये चीज़ तुम लोग समझ नहीं पाए कि मेरा पूरा फोकस एल्विश को गिराने पे इसलिए था क्योंकि मेरा खुद का पर्सनल ईगो हर्ट हो गया था।
मेरा पर्सनल ईगो सेटिस्फाई करने के लिए मैंने तुम लोगों को यूज़ किया और तुम लोग यूज़ होते भी चले गए यार। देखो, और एक चीज़ मैं अच्छे से जानता था कि एल्विश हिंदुओं को सपोर्ट करता हुआ आया है, इसलिए लेफ्ट विंग वाले उसको बहुत हेट करते हैं और इन्हीं हेटर्स ने उसका नाम सोशल मीडिया पे फेमस करना शुरू कर दिया छपरी बोल के। तो मैंने इस चीज़ को यूज़ करना शुरू कर दिया और पूरा जो फोकस है वो एल्विश पे डाल दिया कि वो बेटिंग ऐप्स प्रमोट करता है, वो बहुत गलत चीज़ें करता है, अपने फैंस को गलत दिशा में लेके जा रहा है। लेकिन इस देश में बड़े से बड़ा यूट्यूबर हो, चाहे बड़े से बड़ा क्रिकेटर हो या एक्टर हो, सब लोग बेटिंग ऐप्स प्रमोट करते हैं क्योंकि उनको बहुत अच्छी कमाई होती है उससे। लेकिन मैंने बहुत अच्छे से हेटर्स को यूज़ करके पूरा फोकस एल्विश पे डाल दिया और उसकी सारी चीज़ें जो उसने अच्छी की है वो छुपा दिया। अच्छी चीज़ों का एक एग्जाम्पल है कि उसका फाउंडेशन है जिसको यूज़ करके वो लोगों की सेवा करता है, उनको खाना खिलाता है। लेकिन ये सारी चीज़ें तुमको पता लगने नहीं दी क्योंकि मैंने पूरा फोकस एक हेटर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से तुमको दिखाना शुरू कर दिया। हिंदुओं की बात कर रहा हूँ और तुम हिंदूज को पागल बनाना मेरे लिए बहुत ईजी था। तो यार ये सारी चीज़ों से तुम लोग एक चीज़ तो समझ गए कि अपने ही लोगों के बीच आग लगाने के लिए ज़्यादा टाइम लगता नहीं है। मेरे जैसा कोई बंदा आता है, अपनों के बीच आग लगाता है और हम लोग डिवाइड हो जाते हैं, एक दूसरे को गाली देना शुरू कर देते हैं। तो यहाँ पे गलती मेरी नहीं है, तुम लोगों की है, क्योंकि तुम लोग जब तक ईजिली ब्रेन वॉश होते रहोगे तब तक मेरे जैसे लोग सक्सेसफुल होते रहेंगे। मेरे जैसे लोगों का ईगो सेटिस्फाई करने के लिए हम आपको यूज़ करते रहेंगे। एल्विश जैसे लोगों को, जो अपना ही बंदा है उसने एक छोटी सी गलती कर दी मुनावर को गले लगा के, तो मैंने इतना ज़्यादा तुम लोगों को ब्रेन वॉश कर दिया कि तुम लोग जाके पूरे तरीके से उसको एंटी हिंदू, उसको गद्दार बनाने लगे। तो इसमें गलती मेरी नहीं, तुम लोगों की है। तुम लोगों को थोड़ा सा स्मार्ट बनना पड़ेगा, तुम लोगों को चीज़ें पहले समझनी पड़ेगी, फिर रिएक्ट करना होगा। अगर ऐसे ही रहोगे तो मेरे जैसे लोग तो आपका फ़ायदा उठाते रहेंगे, कुछ नहीं हो सकता।